तो यह जो है इंडिया में एक मातर ऐसा जगर पूरी बाबाई लोग जो रहते ना जो तंत्र विद्या करते हैं वो एक्चुली एक्चुली इसको होगा तो अभी चुनी अस्तिक तो यह है है यह है यह देखिए और सबसे इंपोर्टन चीज जो यहां है आपको पता होगा इ यह जो रस्ता आप देख रहे हैं यह जाता है सहारगाट और इस तरब का जो रस्ता में आपको दिखाता देखिए यह आता बेनीपटी तो आप यहां से आ सकते हैं बिंदास तो गाइस जैसा कि आपने अभी देखा तो हम लोग आया है उचेट भगवतियस्थान तो यह ज सबसे इंडिया में एक ही जगह है तो चलो अंदर अंदर जा रहे हैं अब आपको दिखाते हैं और कुछ जानकरी शेर करें हैं चलते चलते अंदर की तरफ और सबसे इंपोर्टन चीज जो यहां है आपको पता होगा इंडिया के सेक्सपियर किसको कहते हैं कालिदास जी ज तो माना जाता है कि यहीं मंदिर पर उनको ज्यान प्राप्त हुआ था आगे जानकर हम आपको शेर करेंगे शाम को आया है आप देख सकते हो तो ज्यादा क्लियर तो दिखेगा नहीं वैसे बट ट्राइ करते हैं आपको दिखाने का दोनों साइड से हैं इंट्री के लिए आप कर सकते हैं और यहां पर बहुत सारे दुकाने खिलोने वगेरा बच्चों के लिए मिठाई वगेरा के बहुत सारे दुकाने यहां पर हर चीज मिल जाएगा आपको और ये जो गेट है यहां से होता है मंदिर का परिसल वो में गेट था मचली का जो दुवार था आपने देखा था और ये में गेट है यहां पर ठीक है यहां से आप मंदिर में लोग इंटरी कर रहे हैं यह मंदीर का बैक साइड है और यह दिखे साइड से न यहाँ पर मुर्ति वगरा है आपको दिखाता हूँ क्लोज जाके पहले यहाँ पर पानी वानी गंदा कर देते थे तो इसको घेर दिया गया है ताकि यह साफ रहे यह आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारी देवी देवतायक है चितर बनाए गए और यह मंदीर के चारो साइड है जिससे आपने यह साइड देखा और गेट के उस साइड भी है वो साइड से भी ऐसे बने हुए तो चले चलते है में मंदीर में बहुत है वाज पर बहुत साब करेपार मयुट से खंग और उनसे हो किया है पर अंतुरे बहुत अच्छ लाए करे चिन मस्ति का भी कहा जाता है, उसका रिजन ये है, कि उनका जो सर है नमाता का वो नहीं है, उनकी सिर्फ बोड़ी है, उसके पीछे एक अलग कहानी है, थोड़ी लंबी वीडियो हो जाईए, वह हम बाद में बात करेंगे, आप लोग जरा देखो, इंज्वाइ करो, ये मंद चोटे-चोटे हैं यहां पर, यहां से हम लोग आये है, और एक द्वार यहां से भी है आने के लिए, बट कोशिच करेंगे, आप सामने से आए तो आपको बहुत सारे चीज़े दिखने को मिलेगी, और आने के बाद आपको यहां पर इसे कहते है, पोखर, जो आप बोलोग यह देखिए, यहां पर आके, आप अपनो पैर वगरा दोले, तभी मंदिर में प्रवेश करें, और अभी बहुत थंडी है, तो हम लोग मंदिर में प्रवेश नहीं करेंगे, अरे नहीं करेंगे, यार मजा कर रहे, चलिए, बिलकुल, मंदिर आया तो प्रवेश तो बनता आज़ा है, चलिए, जो जो पर आए, तो जो आए तो आए, अब चल रहे है, अब चल रहे है अन्दिर, अन्दर, शाम का टाइम होगा भी, आए ये हैं में मंदिर ये देखिए माता कस इंगार किया गया है आयो जी अपना सर जुकाते हुए आश्रवाद लेते हुए हमसे पहले है और ये देखिये अब आप थोड़ी देशने पकड़ लिजेए रहे है मंदिर के जह सामने अगर आप देखोगे तो ये देखिए भुले वावा जय वोलनात भुले वावा का मंदिर है परहर महादे ये देखिए अब भुले वावा का मंदिर बनाए और हम घंटी ना बजाए पॉसिबल है कभी ने ये आप देख सकते हो मुख्य द्वार देख लिए एक बार कैसे है मुख्य द्वारे प्रवेश करने के लिए देखो बली परदा जो है वो यहाँ भी चलता है ये देखिए बली परदा ये यहाँ पर दिया जाते है ये निकाज द्वार और ये देखिए अब और ये है गंटा सॉरी गंटी इतना बड़ा है माता जी का फेस दिख रहा है आप लोग को अब ये देखिए जैसे कि मैंने बताया थे देखिए चारों तरफ है दिवाल के है ये पंडिच जी है थंडी लगर इसलों जाके डाले इंसे थोड़ा बात करते हैं जानते हैं हम इन से जानना चाहरे है अध्यात्मिक और एतिहासिक चलिए पूछते हैं तो भंडिच जी आपका नाम क्या और शुब नाम नीरज कुमारगिरी आप यहां कब से हैं यहां हम दस साल से यह यहां पर है तो चलिए इन से जानते हैं को जानकरी यहां की इतिहासिक क्या है और धार्मिक मौत वो क्या है यहां पर काली दास को प्रदान मिला था यहीं पर पाट साला है जहां वो जारू पोचा का काम किया करते थे वो बहुत मुर्ग थे तो यहां पाट साला से रोज प्रती दिन मा को सांज आरती पुजा अराधना के लिए सब वहां से गुरुजी और सिस आते थे यहां आजरी देने के लिए दरबार में माखा के तो कुछ दिन बारिष का समय था यहां पर खुब तेज बारिष हो रहे थी पास में नदी है नदी का नाम कुमानी नदी है उसी मुझ में बारिष के कारण पानी बहुत ज्यादा चुए आज हम जाएंगे माता के दरवार में अराधना पूजा मतलब पूजा बंद की जाएगी कोई दरते तयार ने हुआ तो उन्होंने बोलाए कि आज हम जाएंगे मा के दरबार में पूजा करने के लिए तो सब बोलें कि ये जाएगा अगर डूब भी जाएगा तो कोई खुज खवर लेने वाले नहीं है तो इसी के कारण वो आए यहां यहां पूजा राधना देने के लिए आए तो बारी सो र तो सोचे कि अधर उधर कहें देंगे तो बारी से धूल जाएगी तो डिरेक्ट मा के मुह में वो काला लगाने चले जैसे लगाने लगे तो माता रानी साक्षाथ परकट होके उनका हाथ पकड़ लिया कि मैं तुम्हारे पूजा अराधना से प्रसंद हुआ प्रसंद प्रसंद हो जाएंगे एक चेप्टर तुम जैसा आपने रोबर्ट पिच्चर में देखा होगा तो उन्होंने सारा रात भर में पुस्तके उन्टा दिये सुबा जब जारू पोछा का काम कर रहे थे तब ही बच्चे को गुरु जी पढ़ा रहे थे बाहर में बैठके तो उसी में पुछ लाइन गलत उन्होंने पढ़ दिया बच्चे तो काली दास बोलते हैं असुधम बक्तम फिर गुरु जी बोले कि इसको कहां से उतना ज्यान हो गया तो फिर वो पर है बच्चे लोग पर ने लगए फिर गलत हुआ तो गुरु जी पूछे आँ बच्चे तो बोला कि गुरु जी हम गए थे ऐसे रात में मतलब अरादना देने के लिए मापको पुजा करने के लिए तो माता ने बर्दान दिये तो वही हम रात भर बें पुष्टा के उन्ताए सारे कंठस्ट हो गए तो वही हमको मतलब लगा कि आप गलत पर रहे ह तो इसलिए हम भोले तो उनका उजयन राजा भोज की लर्की वितुत्मा उन्हीं के दरवार में मतलब साधी का उनका बात चला कि पिता जी बोले राजा भोज इस दुनिया में सबसे वारा जो मुर्ख है इसको बिला के लाए लाए इसे मपनी बेटी की पाधी करवाने उन है उसी पेर को साथ रहे हैं तो उनके दो चैनाती सब बोले इनसे वरा मुर्ख कौन होगा है कि जीसी पेडल फे बैठे उसी दो काट रहे है आपने बड़ा भी होगा शायद तेखा भी होगा वो यहां से पकर के ले गए दरबार में पेस किये गए उनका साधी होने के पस्चाद उस दिन के बाद विजितमा को काली दास अच्छे नहीं लगे यहां आए थी पाड सामनी और इनका को यहीं यहां का अधानी बिलुकल बिलुक्त को दिन जो लाए्लों आपके इस नहीं कर दोड़ान मतारानी का प्रेस कटा हुआ था लुकिन इसमें से जो माता कि उसमें जो पुपड़ी के तो इसमें सबसे इंपोर्टन पार्ट रहता इंसान के बड़ी में हार्ट तो कहते कि जो हार्ट था वो यहां पे गिरा हुआ था अगया और दिखाते आपको यह जो पेड़ा आप देख रहे हो यह भी बहुत पुराना है पहले यहां पर आपको पता है कि यह कहते थे क्या कहते थे इसको अगुरी अगुरी बाबाई लोग जो रहते ना जो तंत्र विद्या करते वह एक्चुली यहां पर बहुत होता था पहले है अभी थोड़ा कम हो गया है अभी भी कहीं कहीं होता है बट पहले यहां पर वह इसकलिए फेमस था और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर देखिए मिठाई के दुकान सारे लाइन से सारा इस तरफ बना हुआ है सारे चीज़ आपको मिल जाएगी यहां पर अब हमने दर्शन कर लिया टीका ले लिया आशिरवाद हो गया सब हो गया अब हमले अपना चपल पहनेंगे और जाएंगे कहां घर तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब कर देना ठीक है और जल्दी मिलेंगे फेक नए वीडियो में तिल देन बाबाई टेक क्यों